तो चलिए फिर से एक percentage का क्वेश्चन पढ़ते हैं, ये आपको समझ में आएगा। क्वेश्चन है, एक संख्या को पहले 10% से फिर 20% से बढ़ाया गया, उस संख्या का कुल मान क्या होगा। जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा ना तो फॉर्मूला है, लिख लीजिए कि 100 माइनस are one are to बट्टा हंड्रेड, ठीक है। ये आर वन are to क्या है सर? तो जो पहले बढ़ाया या घटाया गया ना, पहले कितना बोला, पहले आर वन की जगह क्या हो जाएगा, तो आर वन के जगह हो जाएगा, पहले जो बोला है कि बढ़ाया गया या घटाया गया उसको लिख लीजिएगा। तो अगर बढ़ाया गया बोलेगा तो 100 में 10 जोड़ दीजिएगा, 10% बढ़ाया गया। अगर बोलता कि घटाया गया तो इसको 90 कर देते, 100 में से 10 घटा देते, ठीक है। चलिए अगला है are to, फिर बोला है कि फिर से 20% बढ़ाया गया, तो बढ़ाया गया बोला है तो इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, 120 लिख रहे हैं। अगर यही बोलता कि घटाया गया है तो हम लोग 100 में से 20 घटा के 80 लिखते, याद रहेगा। चलिए ठीक है, तो इस तरह से हो गया। अब क्या करेंगे, तो इसको बस इस पे बैठा लेंगे, तो 100 माइनस एक सौ दस इंटू एक सौ बीस बट्टा हंड्रेड, ठीक है। चलिए अब देखिए ये दो जीरो दो जीरो कट गया, ये आ गया आपका 100, और ये हो गया 11 को 12 से मल्टीप्लाई करिएगा तो 132 आएगा। 11 को 12 से मल्टीप्लाई करने से कितना आएगा, 132 आएगा। तो 100 में से 32 को घटाना होता है और माइनस का यहाँ साइन का कोई वैल्यू नहीं होगा, तो 100 में से 32 को घटा लीजिएगा तो कितना बचेगा, तो आपका बचेगा 32। सर माइनस बत्तीस बचा, इसमें माइनस का कोई वैल्यू नहीं है। अगर 132 आया है मतलब उसमें से 100 कम करना है, अगर यहाँ पे 80 आ जाता तो भी 100 से घटाना रहता, 20% आंसर होता। लेकिन यहाँ पे क्या आया, 100 से ज़्यादा आया, कितना ज़्यादा आया तो 32, जो ज़्यादा आया तो लाभ हुआ, अगर 100 से यहाँ पे कम आ जाता तो हानि होता, याद रखिए, ठीक है। अगर ये समझ में आएगा तो मेरे चैनल को अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, और इस टाइप का सारा मैथ्स आपको पढ़ा देंगे एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। सारा आपका जितना भी percentage का है या फिर कोई भी और चैप्टर है, टोटल चैप्टर कराया जाएगा। तो बस खाली वीडियो पे बने रहे और चैनल पे बने रहे, देखते रहे। धन्यवाद।